Good morning everyone. A very good morning to all of you bachcho and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are back again with Lakshya Batch 2.0 Analog Electronics. ठीक है, और आज हम लोग एक लास्ट यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं बेटा एनालॉग की, that is oscillators. ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर पॉजिटिव फीडबैक वाला पार्ट कवर नहीं हुआ है, तो बेटा वो पॉजिटिव फीडबैक वाला जो पार्ट है ना हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे oscillators में। ठीक है, <clears throat> तो oscillators के अंदर डिस्कस करेंगे। तो oscillators के दो सेशन होंगे, एक हमारा आज होगा, एक मैं कल लूंगा। कल भी मैं साढ़े ग्यारह बजे आप लोगों की क्लास लूंगा और कल आप लोगों का GATE का सिलेबस वाइंड अप हो जाएगा। ठीक है, तो कल आप लोगों का मस्त तरीके से एकदम GATE का सिलेबस वाइंड अप हो जाएगा। मे बी कि मैं मंडे क्लास ना ले पाऊं क्योंकि Monday I will be going to office, तो वहां से क्लास लेना थोड़ा सा टफ हो जाता है। <clears throat> तो मैं आप लोगों से असाइनमेंट्स जो भी हैं डिस्कस कर लूंगा ट्यूसडे को। ठीक है, चलो फिर आज का सेशन स्टार्ट करें भाई oscillators का। रेडी हैं सभी लोग? थोड़ा सा मैं पानी पी लेता हूं भाई, <clears throat> मेरा गला वैसे ही खराब हो रहा है। ठीक है, चलो रेडी हैं सभी लोग? <clears throat> चलिए फिर शुरू करते हैं आज का डिस्कशन भाई। हाँ जी, तो ऑसिलेटर क्या होता है? Oscillators का यूज होता है बेटा फंक्शन जनरेटर में। पहले ये समझिए, फंक्शन जनरेटर आप लोग अपनी लैब के अंदर देखते हैं। <clears throat> Lab के अंदर जो भी आप सीआरओ वाले एक्सपेरिमेंट करते हैं, जो भी आप ब्रेडबोर्ड पे सर्किट बनाते हैं, उस सर्किट को इनपुट देने के लिए आप यूज करते हैं फंक्शन जनरेटर का। तो फंक्शन जनरेटर क्या है? फंक्शन जनरेटर बेटा एक ऐसा सोर्स है जो इस काबिल होता है कि अलग-अलग तरह के वेवफॉर्म प्रोड्यूस कर सकता है। कैसे वेवफॉर्म सर? जैसे साइन वेव, जैसे ट्रायंगुलर वेव, जैसे स्क्वायर वेव, सॉटूथ वेव, अलग-अलग टाइप के वेवफॉर्म जनरेट कर सकता है आपका फंक्शन जनरेटर। और इन वेवफॉर्म्स का फ्रीक्वेंसी भी बेटा आप वेरी कर सकते हो। वन हर्ट्ज से कम फ्रीक्वेंसी से लेके किलो हर्ट्ज तक आप जा सकते हो। That is the range of frequency which you can achieve. तो आप देखो फंक्शन जनरेटर से क्या-क्या कंट्रोल कर सकते हो। क्या वेवफॉर्म बनानी है, स्क्वायर, ट्रायंगल, साइनोसोइडल, सॉटूथ, क्या उसका हाइट होगा यानी क्या उसका एम्पलीट्यूड होगा और क्या उसकी फ्रीक्वेंसी होगी। तो ये सारी की सारी चीजें आप कंट्रोल कर सकते हो by means of a function generator. ठीक है, तो जो साइनोसोइडल आउटपुट जनरेट करते हैं उनको हम कहते हैं लीनियर ऑसिलेटर, और जब कोई स्क्वायर, ट्रायंगल, सॉटूथ जनरेट करता है तो वो कहलाते हैं नॉन लीनियर ऑसिलेटर। तो ऑसिलेटर जो है ना फंक्शन जनरेटर का बिल्डिंग ब्लॉक है।
यानी without oscillator function generator can not work. आपको बात समझ में आ रही है? तो फंक्शन जनरेटर हमारी लैब्स में आपने देखा होगा एक व्हाइट कलर का बॉक्स होता है, उसको केबल के थ्रू हम लोग सीआरओ से कनेक्ट कर सकते हैं और उसका आउटपुट हम लोग अपने ब्रेडबोर्ड के अंदर भी दे सकते हैं to excite the network using different kinds of waveform. तो फटाफट से मुझे चैट में बताओ कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अपने कॉलेज की लैब में फंक्शन जनरेटर का यूज किया है, फंक्शन जनरेटर वाला बॉक्स देखा है, कितने ऐसे बच्चे हैं? <clears throat> जल्दी से बताओ, फटाफट बोलो भाई। <clears throat> देखे हो, अमन ने यूज किया है, साई, बबलू, अशोक, विजय, चलो बहुत ही बढ़िया। अब देखो भाई, जब हम लोग ऑसिलेटर की बात करते हैं ना, तो ऑसिलेटर के अंदर पॉजिटिव फीडबैक का यूज किया जाता है, ठीक है। ये एक सोर्स है और ये फीडबैक सिग्नल है, ठीक है। ये क्या है बेटा, यहां पे आपका this is your source and this is your feedback signal. तो सोर्स और फीडबैक सिग्नल जो है ना, ये दोनों पॉजिटिव फीडबैक कॉन्फ़िगरेशन में कनेक्टेड होते हैं। तो देखो अभी तक जो आप फीडबैक एम्पलीफायर पढ़ रहे थे पिछले चैप्टर तक, आपने देखा था नेगेटिव फीडबैक का यूज करते हैं। मैंने पर्पस भी बताया था नेगेटिव फीडबैक का क्यों यूज करते हैं, गेन को स्टेबलाइज करते हैं, बैंडविड्थ को बढ़ाते हैं, नॉइज को रिड्यूस करते हैं, डिस्टॉर्शन को कम करते हैं। ये सारी चीजें रीजन था कि हम नेगेटिव फीडबैक क्यों यूज कर रहे थे। लेकिन बेटा जब हम oscillators की बात करते हैं, then we use a positive feedback, we use a positive feedback, ठीक है। और पॉजिटिव फीडबैक में हम लोग क्या बोलते हैं ना, ये जो यहां से यहां तक हमारा लूप गेन है, ये जो ए इंटू बीटा होता है ना, ये मैंने बताया था ना लूप गेन होता है, तो लूप गेन को आप ग्रेटर देन वन लेके चलते हो for the case of oscillator. देखो ऑसिलेटर का फंडा क्या होता है ना बेटा, ऑसिलेटर का फंडा क्या होता है, हम ये बोलते हैं कि जो सिग्नल फीडबैक में आ रहा है, अगर यही सिग्नल इनपुट का काम करने लग जाए और आउटपुट दे दे, आउटपुट मिलेगा, फिर इसको फीडबैक में ले आए, फिर फीडबैक में ले आए, फिर ये आउटपुट दे दे, समझ रहे हो? तो इस तरह से ऑसिलेशन चलती रहे या सिस्टम हमारा वर्क करता रहे, यानी जो आउटपुट है वही फीडबैक से जाके इनपुट का काम करे और वही प्रोड्यूस करे, यानी आउटपुट एक तरह से खुद ही को प्रोड्यूस करने के लिए जिम्मेदार है। समझ में आ रही है ना बात? तो आउटपुट खुद को ही पैदा करने के लिए जिम्मेदार है। That is how an oscillator works, that is how an oscillator work. अब इसमें देखो अगर आउटपुट साइनोसोइडल आता है बेटा, तो हम कहते हैं हार्मोनिक ऑसिलेटर।
और अगर साइनोसोइडल नहीं आता तो रिलैक्सेशन ऑसिलेटर। तो जब देखो आप कल की क्लास में पढ़ोगे ना, श्मिट ट्रिगर पढ़ोगे, square wave generator, triangle wave generator, तो उन सबको आप बोलोगे रिलैक्सेशन ऑसिलेटर। और आज के लेक्चर में मैं आपको जो पढ़ाने वाला हूं ऑसिलेटर, वो है सारे हार्मोनिक ऑसिलेटर, यानी जो कि आपको साइनोसोइडल वेव देंगे। तो आज हार्मोनिक oscillators की बात करेंगे और कल बात करेंगे रिलैक्सेशन ऑसिलेटर की। <clears throat> विजय जी पूछ रहे हैं practically where we are using oscillator. Vijay बेटा अभी एक एग्जांपल दिया फंक्शन जनरेटर का, क्या वो प्रैक्टिकल यूज नहीं हुआ ऑसिलेटर का? अभी तुमने बोला हाँ जी सर मैंने तो लैब में यूज किया है। <clears throat> और देखो ऑसिलेटर कहाँ यूज होते हैं, कम्युनिकेशन के अंदर यूज होते हैं भाई, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर के अंदर यूज होते हैं, माइक्रो प्रोसेसर में क्लॉक के लिए यूज किए जाते हैं। अब देखो जब आप एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन पढ़ते हो तो आपके पास दो सिग्नल होते हैं ना, एक होता है आपके पास इंफॉर्मेशन सिग्नल, करेक्ट, और एक होता है आपके पास कैरियर सिग्नल। <clears throat> कैरियर सिग्नल क्या होता है? हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल होता है which gets multiplied by the information signal to generate the signal to be transmitted. वो इंफॉर्मेशन सिग्नल में मल्टीप्लाई होके एक नए सिग्नल को जन्म देता है और वो सिग्नल हम ट्रांसमिट करते हैं from transmitter to the receiver. अब ये जो कैरियर वेव होती है, जो हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर वेव है, ये आई कहां से? ये आई ऑसिलेटर से। माइक्रो प्रोसेसर और डिजिटल में जितने भी सीक्वेंशियल सर्किट हैं वहां पे आप क्लॉक सिग्नल देते हो which is a square wave. वो क्लॉक सिग्नल कहां से आती है? ऑसिलेटर से। तो ऐसे ही जहां पे भी आपको किसी वेवफॉर्म की जरूरत पड़ेगी ना, whether it may be sine, square, triangle, sawtooth, हर जगह वो वेवफॉर्म जनरेट की जाएगी ऑसिलेटर से। तो बेसिकली जितने भी पीरियोडिक वेवफॉर्म्स हैं that you can generate using oscillator. अब इलेक्ट्रिकल वाले ये दिमाग मत लगा लेना सर पावर सिस्टम के लिए जो साइनोसोइडल वेवफॉर्म चाहिए क्या वो भी ऑसिलेटर से आएगी? नहीं, हम बात कर रहे हैं लो पावर सिग्नल्स की, हम बात कर रहे हैं कम्युनिकेशन की, हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट की, हम नहीं बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल मशीन्स की, हम नहीं बात कर रहे हैं पावर सिस्टम की। वहां पे जनरेटर्स की मदद से जनरेट किया जाता है, लेकिन लो पावर सिग्नल में अगर कोई भी पीरियोडिक फंक्शन जनरेट करना है that is generated using oscillators. तो ये क्लियर हुआ भाई विजय? बोलो क्लियर हुआ कहां पे यूज किया जाता है oscillators का, बताइए। Is this clear to everyone? ठीक है, अब देखो यार ऑसिलेटर का ऑपरेशन कैसे होगा, देखिए जरा।
देखो सबसे पहले क्या होगा, हमारे पास इनपुट सिग्नल आएगा, ठीक है। सर आपने तो अभी ये बोला कि इनपुट की जरूरत ही नहीं होती ऑसिलेटर में, जो फीडबैक है वही इनपुट का काम करेगा। अभी समझाता हूं, इसका भी मतलब समझाता हूं। जो स्टेटमेंट मैंने बोला था ना उसका एक्चुअली मीनिंग है, <clears throat> ऐसा मत सोचो मैंने ऐसी हवाबाजी कर दी है। देखो अभी बहुत सिंपल टर्म्स में मैं ऑसिलेटर बना रहा हूं भाई, ठीक है। ये हो गया हमारा फॉरवर्ड पाथ, ठीक है भाई। अब देखो जो भी हमारा फीडबैक वाला नेटवर्क होगा वो मैंने बनाया। फीडबैक नेटवर्क का गेन तुम्हें पता ही है, बीटा लेते हैं, फीडबैक एम्पलीफायर में देख चुके हो। अब समझ में आ रहा है फीडबैक एम्पलीफायर के बाद क्यों पढ़ा रहा हूं ऑसिलेटर, क्योंकि बेसिकली नेटवर्क तो सेम ही है ना, बस तुम नेगेटिव की जगह पॉजिटिव फीडबैक यूज कर रहे हो, बात तो बराबर ही है, लेकिन कनेक्शन तो तुम्हारा सेम ही है, ठीक है। इसको जोड़ दें भाई, चलो पेन से ही जोड़ देते हैं, ठीक है। अब ये हो गया ए, ये हो गया बीटा, ये we not, ये हो गया वी आई या वी एस कह दो, ये वी एफ और ये वी आई, ठीक है। Input to the amplifier, I am calling it as V I. अब देखो यार, बात है इनपुट का रोल क्या है। आपने ये बोला जो सिग्नल आउटपुट पे जा रहा है उसी को वापस से फीड करके, उसी को फीडबैक करके एज अ इनपुट यूज कर लिया जाए और सिस्टम हमारा चलता रहे, सिस्टम हमारा चलता रहे। लेकिन बेटा ये output in the first place आया कहां से? चिकन एग की तरह सोचो ना, तुम कह रहे हो अंडे से जो मुर्गी निकलेगी वही दोबारा अंडा दे देगी, फिर उससे मुर्गी निकलेगी, फिर वही अंडा दे देगी, इस तरह से तुम सोच रहे हो। लेकिन भाई सबसे पहले मुर्गी या अंडा कुछ तो आया होगा, तो सबसे पहले स्टार्टिंग में आउटपुट पैदा करने के लिए आया सोर्स। एक बार सोर्स ने आउटपुट पैदा कर दिया, उसके बाद हमारा जो फीडबैक सिग्नल है आगे वही आपका ऑसिलेटर के लिए इनपुट की तरह काम करेगा। We will not need an external input. Pritam भाई अभी अगर आप मेरी बात ध्यान से सुने होते, फंक्शन जनरेटर का कंपोनेंट होता है ऑसिलेटर।
समझे? अब कल को कहो ऑसिलेटर और माइक्रो प्रोसेसर में क्या फर्क है भाई? माइक्रो प्रोसेसर में ऑसिलेटर यूज हो रहा है क्लॉक देने के लिए, कम्युनिकेशन में ऑसिलेटर यूज हो रहा है करियर सिग्नल बनाने के लिए। ऐसे ही फंक्शन जनरेटर में ऑसिलेटर इंटरनली यूज हो रहा है। ऐसा नहीं है कि function generator is oscillator. Function generator अलग अलग फ्रीक्वेंसी की ऑसिलेशन देता है, अलग अलग एम्पलीट्यूड की ऑसिलेशन देता है, फंक्शन जनरेटर अलग अलग वेवफॉर्म देता है। ये सारा काम ऑसिलेटर खुद से थोड़ी कर सकता है। ऑसिलेटर का जो आउटपुट आया उसे एम्पलीफाई कर लो तो आप एम्पलीट्यूड बदल सकते हो। ऑसिलेटर में आर एल सी जो भी कंपोनेंट है उनकी वैल्यू चेंज करके फ्रीक्वेंसी बदल सकते हो, उसे इंटीग्रेट डिफरेंशिएट करके आप उसकी वेवफॉर्म बदल सकते हो। तो ऑसिलेटर तो अंदर एक ही है, बट अलग अलग वेवफॉर्म के लिए आपने एक्स्ट्रा सर्किटरी लगाई होगी, तभी तो फंक्शन जनरेटर अलग अलग वेवफॉर्म दे पा रहा है। बात समझ में आ गई? हाँ जी। अब हम क्या बोल रहे हैं देखिए, when Vs is 0, no oscillations can occur, no oscillations can occur as there is no energy, no energy injected in the system. System में कोई एनर्जी नहीं भेजी गई है। ऑसिलेटर में बेसिकली क्या होता है ना, जो एनर्जी आप भेज देते हो वही एनर्जी ऑसिलेट करती रहती है। जैसे एलसी ऑसिलेटर होता है, तो अगर आप इंडक्टर को एनर्जी दोगे, इंडक्टर अपनी एनर्जी कैपेसिटर को देगा, कैपेसिटर अपनी एनर्जी इंडक्टर को देगा, फिर इंडक्टर अपनी एनर्जी कैपेसिटर को देगा, ऐसे ही चलता रहेगा। लेकिन जब आपने कोई एनर्जी ही नहीं दी सर्किट को तो ये चलेगा तो है नहीं, ये चल ही नहीं पाएगा। लेकिन जब आपका वीएस नॉन जीरो होता है तो आप वी नॉट को अभी के लिए लिखो AVS, ठीक है, assume feedback equal to zero till output is produced. जब तक आउटपुट ही नहीं आएगा तब तक फीडबैक कहां से आ जाएगा, सोचने वाली बात है। समझ रहे हो मेरी बात? पहले तो आउटपुट आएगा ना, तभी तो फीडबैक आएगा। फीडबैक खुद एनर्जी आउटपुट से लेके आता है। तो हमने पहले क्या बोला कि इनपुट लगाया, उससे आउटपुट आया, उससे फीडबैक आएगा। अब आप मुझे ये बताएंगे फीडबैक कितना आएगा? फीडबैक आएगा बीटा वी नॉट। फीडबैक कितना आएगा? Feedback voltage VF is beta V naught, ठीक है जी। अब वी नॉट की जगह आप <clears throat> AVS लिख देंगे, A beta V S, ये हो गया। अब मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, अगर ये ए बीटा, अगर ये ए बीटा वन हो जाए तो फीडबैक वोल्टेज वी एस के बराबर आ गई। अगर ये ए बीटा वन हो जाए तो फीडबैक वोल्टेज वी एस के बराबर आ गई। अगर फीडबैक ही सप्लाई के बराबर आ गया तो अगली साइकिल के लिए it will itself act as a source और ये ऑसिलेशन चलते रहेंगे, और ये ऑसिलेशन आपके चलते रहेंगे। बात समझ में आ रही है? तो हम लोग बोल रहे हैं if A beta is 1, VF itself equals to VS and can act as a source, can act as source for sustained oscillation. Sustained oscillation का मतलब होता है वो ऑसिलेशन जो खत्म ना हो जाएं। तो यानी अगर आप चाहते हो ना आपके सिस्टम में ऑसिलेशन चलते रहें, ये खत्म ना होने पाए, तो आपका ए बीटा वन आना चाहिए। क्या होना चाहिए? ए बीटा वन आना चाहिए। और ये जो कंडीशन है, ये जो कंडीशन है loop gain A beta equal to one, this is called as the Barkhausen criteria. क्या कहते हैं? बार्कहुसेन क्राइटेरिया। ये oscillators के लिए इंपॉर्टेंट है कि पॉजिटिव फीडबैक भी हो और आपका loop gain should be unity. ये चमका, ये क्लियर हुआ भाई? जैसे आपने वर्चुअल ग्राउंड के लिए कंडीशन पढ़ी थी ना कि नेगेटिव फीडबैक होना चाहिए, ओपन लूप गेन इंफिनिटी होना चाहिए, ऐसे ही बेटा oscillators के लिए कंडीशन होती है that loop gain should be unity, ताकि जो फीडबैक सिग्नल आ रहा है that is equal to the supply, and if it is equal to the supply बेटा तो then it can act as a source for the next cycle and this process can continue, this process can continue. चमक गया बढ़िया तरीके से, बताइए। अब बार्कहुसेन क्राइटेरिया पे अगर हम थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करें तो बेसिकली हम क्या कह रहे हैं कि since A beta equal to one, one की जगह वन एंगल जीरो भी लिख सकते हो, तो आप ये कह सकते हो therefore phase shift offered to a signal, to a signal as it loops through, as it loops through the oscillator should be a multiple of 2 pi. Total phase shift आपका 0 डिग्री आ रहा है ना, यानी 0 हो सकता है, 2 पाई हो सकता है, 4 पाई हो सकता है, समझ रहे हो। सिग्नल पहले ए में गया, ठीक है, सिग्नल पहले आपका ए में गया है ना, फिर यहां से आउटपुट बन के निकला, फिर बीटा से फिर फीडबैक आया। तो हम कह सकते हैं सिग्नल पूरा घूम गया, पहले इनपुट से आउटपुट, फिर आउटपुट से वापस इनपुट। तो हम कह रहे हैं ये जो पूरा सर्कल सिग्नल ने घूमा है, ये जो पूरा लूप इसने ट्रैवल किया है, इस पूरे ट्रैवर्सल के अंदर इसको जो फेज शिफ्ट मिल रहा होगा बेटा, that should be an integral multiple of 2 pi, यानी 0 डिग्री, 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई, कुछ इस टाइप से। दूसरा हम क्या बोल सकते हैं कि magnitude of loop gain, magnitude of loop gain mod A beta equal to 1, mod A beta equal to 1, ठीक है। मैग्नीट्यूड 1 होना चाहिए और बेटा एंगल क्या होना चाहिए, एंगल क्या होना चाहिए आपका 2 पाई का मल्टीपल। अब देखो आइडियली तो हम ऐसा बोल देते हैं कि भैया जब भी कभी कोई ऑसिलेटर होता है तो उसको किसी इनपुट सिग्नल की जरूरत नहीं होती है ऑसिलेशंस करने के लिए, वो सेल्फ सफिशिएंट होता है, उसका आउटपुट ही फीडबैक के रूप में इनपुट बन जाता है जिससे ऑसिलेशन चलते रहते हैं। लेकिन प्रैक्टिकली आपको ये पता है ना, एक इनपुट सिग्नल देना पड़ेगा, वरना इनिशियली एनर्जी कहां से जाएगी ऑसिलेटर में आपके ऑसिलेशंस को स्टार्ट करने के लिए। तो आप क्या बोल रहे हो कि भाई practically an input signal is needed, an input signal is needed to start oscillations, वरना ऑसिलेशंस कहां से ही आ जाएंगी भाई। क्लियर बात है इतनी? ऑसिलेशंस चालू करने के लिए आपको एक इनपुट की जरूरत पड़नी पड़ेगी। And then if A beta equal to 1, Oscillations are self sustained. इसके बाद अगर ए बीटा वन हो गया ना तो ये ऑसिलेशन अपने आप चलती रहेंगी। इसके बाद तुमको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, तुमको एनर्जी देने की जरूरत नहीं है। तो पहले तो इनपुट दोगे और फिर ए बीटा को वन कर दोगे, और अगर ए बीटा वन हो गया तो ऑसिलेशन चलती रहेंगी। अगर बेटा ए बीटा वन से बड़ा हो गया तब क्या होगा बताइए? अगर ए बीटा वन से बड़ा हो गया तब क्या होगा? बोलिए भाई फटाफट से सोच के बोलना थोड़ा सा। अगर ए बीटा वन से बड़ा हो गया तब क्या होगा बताओ? ए बीटा वन से बड़ा होने का क्या मतलब है? जितना सिग्नल एंटर किया था जब फीडबैक में आ रहा है उससे ज्यादा आ रहा है। देखो ना, लूप गेन होता है ना ए बीटा, यानी यहां से लेके यहां तक जो आता है ना वो ए बीटा होता है। तो ए बीटा अगर वन से बड़ा है माने कि फीडबैक में जो वैल्यू आ रही है वो आपकी सप्लाई से ज्यादा आ रही है। तो अगर सिग्नल बढ़ता जाएगा बेटा तो ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड ग्रो करता जाएगा। सोच के देखो, अगर ए बीटा वन से बड़ा हो गया तो हर बार जो इनपुट सिग्नल लौट के आएगा वो पहले से ज्यादा लौट के आएगा ना। अगर वो पहले से ज्यादा लौट के आएगा भाई तो आपके जो ऑसिलेशंस हैं उनका एम्पलीट्यूड ग्रो करते जाएगा, यही तो होगा। तो देखो पहले कम एम्पलीट्यूड से शुरू हुआ, फिर ज्यादा, फिर और ज्यादा। समझ में आई बात? ऐसे हो जाएगा, ऑसिलेशंस का एम्पलीट्यूड गिरता जाएगा, ठीक है, सॉरी बढ़ता जाएगा। अब एक चीज और समझेंगे बेटा, जैसा आपने बोला ना लूप गेन का जो टोटल, ठीक है, लूप गेन का जो टोटल आपका फेज आना चाहिए वो टू पाई का मल्टीपल आना चाहिए, आपने ऐसा बोला। अब यहां पे ए तो एम्पलीफायर है और बीटा क्या है, और बीटा क्या है आपका फीडबैक नेटवर्क है। ए क्या है, एम्पलीफायर है, बीटा क्या है, फीडबैक नेटवर्क है। अब बहुत बार बेटा ऐसा होता है कि जो एम्पलीफायर है ना वो फेज शिफ्ट दे देता है कितने का, 180 डिग्री का। एम्पलीफायर जो है वो फेज शिफ्ट दे देता है बेटा 180 डिग्री का। तब उस केस में टोटल फेज शिफ्ट 360 डिग्री करने के लिए भी आपका बीटा का भी फेज शिफ्ट कितना आना चाहिए, 180 डिग्री। समझ रहे हो? जैसे if an amplifier such as common emitter amplifier provides 180 degree shift, then feedback network must also provide must also provide 180 degree shift to make angle A beta multiple of 2 pi. <clears throat> ठीक है, to make angle A beta multiple of 2 pi. यानी अगर एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर आपने लगाया ना ए में, अगर आपने ए में एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर लगाया है तो बीटा नेटवर्क भी ऐसा बनाओगे जिससे 180 डिग्री का फेज शिफ्ट आपको मिल जाए। और अगर एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर लगाया है ए की जगह तो आपके बीटा का फेज शिफ्ट भी क्या रहना चाहिए, 0 डिग्री। आपको ये चाहिए कि टोटल फेज शिफ्ट ए और बीटा का मिला के 0 डिग्री, 360 डिग्री, 720 डिग्री कुछ इस तरह का होना चाहिए। ठीक है, कुछ इस तरह का होना चाहिए। सत्यम मेरे भाई, इस बारे में मैं हर रोज ही बोलता हूं, एक लेक्चर में तीन-तीन बार बोलता हूं। अब ऐसा थोड़ी है कि जब जब कोई भी पूछने आएगा तभी इसी बारे में बात करते रहेंगे कि लेक्चर कब पब्लिक होंगे, कब पब्लिक होंगे, कब पब्लिक होंगे। तुम लोगों को कितनी बार समझाया कि भैया लाइव अटेंड कर लो, रेगुलर अटेंड कर लो, लेकिन सुनना है नहीं, फिर पूछते रहना है कब पब्लिक होंगे। इस कोर्स की तो कंडीशन ही ये थी ना कि लेक्चर 24 घंटे ही चलेगा बस, फिर भी तुम लोग नहीं फॉलो किए। वाह भाई वाह, संडे को कर दीजिए, मतलब <clears throat> तुम लोग को लगता है संडे को करना चाहिए तो संडे को कर दें। चलो हाँ जी, अब बार्क हुसैन क्राइटेरिया किसी भी एम्पलीफायर में, ठीक है, बार्क हुसैन क्राइटेरिया किसी भी एम्पलीफायर में कैसे लगाया जाता है, ठीक है, कैसे लगाया जाता है, ध्यान से सुनिएगा। अब सबसे पहले देखो, बार्क हुसैन क्राइटेरिया लगाने में हमें क्या चाहिए, हमें ये चाहिए कि एक ऑसिलेटर कितनी फ्रीक्वेंसी पे ऑसिलेट करेगा, यानी हमें ऑसिलेटर की ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी चाहिए। तो हम बोल रहे हैं for an oscillator to oscillate at one frequency, Barkhausen criteria Must be applied. अब देखिए कैसे किया जाता है, स्टेप समझना बेटा। सबसे पहले using feedback network, using feedback network beta equal to V F by V naught, ये आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। Beta equal to V F by V naught ये कैलकुलेट करना है। अब ये जो बीटा है ये दो चीजों से बना होता है, इसका एक रियल पार्ट होगा और एक मेरे बच्चों इसका इमेजिनरी पार्ट होगा। अब जो गेन ऑफ एम्पलीफायर होता है बेटा A, gain of amplifier A, ये तो रियल होता है। जैसे आपने ओपैम्प बीजेटी सब जगह देखा है ना, गेन तो रियल होता है। अगर मेरे भाई गेन अगर रियल है और ए बीटा आपका वन है तो बीटा भी रियल होना चाहिए, correct. For A beta equal to one beta must be real, सही बात है ना, वरना ए बीटा वन कैसे हो जाएगा। तो इससे क्या समझे, अगर बीटा में रियल और इमेजिनरी पार्ट आ रहा है और आपके अनुसार बीटा रियल होना चाहिए तो बीटा का इमेजिनरी पार्ट क्या होगा, बोलो। <clears throat> बीटा का इमेजिनरी पार्ट होगा जीरो। तो आप ना बीटा का इमेजिनरी पार्ट जीरो करके यहां से कंप्यूट कर लेते हो ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी। क्या कंप्यूट कर लेते हो? Oscillation frequency. अब अगला पार्ट आप क्या करते हो, मॉड ए बीटा, बीटा का बस रियल पार्ट बचा, इसको वन करके compute A and set the values of amplifier resistors accordingly. जैसे मान लो एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है तो उसका गेन कितना होता है बेटा, one plus R F by R one. तो आपको एक बार ए मिल जाएगा ना, तो आप अकॉर्डिंगली वहां पे आर एफ और आर वन की वैल्यूज को डिसाइड कर सकते हैं, आर एफ और आर वन की वैल्यूज को डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो आपको अगर ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो बीटा का इमेजिनरी पार्ट जीरो कीजिए, ओमेगा आएगा, उस ओमेगा पे बीटा का रियल पार्ट निकाल लो, फिर A into beta real one करके ए निकाल लो, और ए के अनुसार जो भी आपके एम्पलीफायर के पैरामीटर्स हैं, चाहे वो बीजेटी वाला एम्पलीफायर है, चाहे वो मॉसफेट वाला एम्पलीफायर है, चाहे वो ओपैम्प वाला एम्पलीफायर है, अकॉर्डिंगली आप उसके पैरामीटर्स को सेटअप करोगे ताकि वो गेन आपका सेटिस्फाई हो जाए। चमका सब लोग को बताओ, ये बात क्लियर हो गई। अब देखो जब हम ऑसिलेटर पढ़ते हैं ना बेटा, तो आज की क्लास में मैं आपको ये सारे कराऊंगा सिवाय क्रिस्टल ऑसिलेटर के, ये मैं आपको कल कराऊंगा, ठीक है। तो दो तरह के oscillators की बात होती है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी यानी जो कम फ्रीक्वेंसी वाले ऑसिलेटर हैं जैसे वीन ब्रिज और आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर, और दूसरे होते हैं हाई फ्रीक्वेंसी वाले जिनको कहते हैं रे, रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। यहां पे हम लोग क्या करेंगे, हार्टले ऑसिलेटर, कोलपिट ऑसिलेटर और क्लैप ऑसिलेटर। हार्टले, कोलपिट और क्लैप ऑसिलेटर इसके अंतर्गत कवर करेंगे। और ये सारे जो ऑसिलेटर है ना बेटा, ये साइनोसोइडल वेवफॉर्म बनाने के काम में आते हैं। स्क्वायर वेव वाले बनते हैं श्मिट ट्रिगर से, मल्टी वाइब्रेटर से, जिनको हम बोलते हैं रिलैक्सेशन ऑसिलेटर। वो मैं आपको कल के लेक्चर में कवर कराऊंगा। आज सिर्फ और सिर्फ किस बारे में बात करने वाले हैं हम लोग, साइनोसोइडल ऑसिलेशंस के बारे में, ठीक है भाई। चलिए तो शुरू करते हैं अपना डिस्कशन। अब एक क्वेश्चन ये भी है कि सर जो एलसी ऑसिलेटर है, हार्टले हो गया, कोलपिट हो गया, क्लैप ऑसिलेटर हो गया, ये हाई फ्रीक्वेंसी पे ही क्यों, ये लो फ्रीक्वेंसी पे क्यों नहीं? देखो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन क्या आती है बेटा, one upon two pi root L C. तो सी तो बहुत ही स्मॉल होता है, तो फॉर लो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेशन, अगर आपको लो फ्रीक्वेंसी चाहिए ना तो L must be very large. मान लो C आपका पीको फैरेड में है और आपको फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में चाहिए, तो L की जो वैल्यू है ना वो मेगा हेनरी, ठीक है, गीगा हेनरी, ऐसी वैल्यूज में जाएगी, जिसके कारण इसका साइज विल बी इम्प्रैक्टिकल। इसका साइज ना इतना ज्यादा हाई हो जाएगा जिस साइज का इंडक्टर हम नहीं बना पाएंगे, समझ रहे हो? इसीलिए ये हाई फ्रीक्वेंसी ही देता है, ये लो फ्रीक्वेंसी नहीं देता है। अगर उसके बाद इनपुट देते तब भी तो ऑसिलेशन प्रोड्यूस होता। रवि मेरे भाई, अगर इनपुट भी देते और फीडबैक भी होता, तुम्हें नहीं लगता डबल हो गया? टोटल इनपुट एम्पलीफायर का ऐड होके डबल हो गया, डबल हो गया तो आउटपुट डबल हो जाएगा, फिर फीडबैक डबल हो जाएगा, फिर वो इनपुट में ऐड होके ट्रिपल हो गया, आउटपुट ट्रिपल हो गया, फीडबैक ट्रिपल हो गया, फिर वो इनपुट में ऐड होके चार गुना हो गया। सोच के देखो, बढ़ता नहीं जाएगा।
दिमाग लगाओ जरा, तुमने दिमाग तो काफी खेल लिया। अरे चल भाई, हाँ, अगर ये वी एफ और वी एस बराबर हैं तो ये टू वी एस हो गया, तो ये वी नॉट डबल हो गया, फिर ये डबल हो गया, इसमें फिर वी एस ऐड हुआ three times, V naught three times, ये थ्री टाइम्स हो गया, फिर वी एस ऐड हुआ, फिर चार गुना। समझ में आया? ऑसिलेशन तो ग्रो करती रहेंगी ना, क्योंकि आपके दो इनपुट हो गए, एक तो फीडबैक वाला और एक आपने सोर्स लगा ही रखा है, तब भी चमका के नहीं चमका बताओ। तो ये क्लियर हुआ भाई, एलसी ऑसिलेटर हाई फ्रीक्वेंसी पे यूज होंगे, at low frequency RC oscillators are used, क्योंकि भैया रेजिस्टेंस तो हाई लिया जा सकता है, समझ रहे हो। अगर यहां कैपेसिटर माइक्रोफैरेड में भी हो गया ना, तब भी एल जो है कम से कम किलो हेनरी में होगा। एल अगर किलो हेनरी में होगा मेरे भाई तो बहुत बड़ा इंडक्टर बन जाएगा। कभी किसी सब्जेक्ट में देखे हो इंडक्टेंस किलो हेनरी में गिवन हो? होता ही नहीं है ऐसा, है ना। इंडक्टेंस तो सिर्फ हेनरी में होती है, लेकिन रेजिस्टेंस तो किलो ओम में हो सकता है। अगर कैपेसिटेंस माइक्रोफैरेड में भी है तब भी रेजिस्टेंस किलो ओम का लेके आई कैन मेक श्योर कि फ्रीक्वेंसी हमारी स्मॉल आ जाए, फ्रीक्वेंसी हमारी स्मॉल आ जाए, ठीक है जी। अब एक एम्पलीफायर और ऑसिलेटर में क्या डिफरेंस है बताइए? एम्पलीफायर और ऑसिलेटर में क्या डिफरेंस है? अगर बेसिक डिफरेंस की बात करूं ना तो क्या होता है, एम्पलीफायर बेसिकली एनर्जी कन्वर्टर है। सर कैसे एनर्जी कन्वर्टर कैसे है? देखो एम्पलीफायर क्या करता है ना, amplifier draws energy from DC bias, DC वाली जो बायसिंग होती है ना वहां से एनर्जी ड्रॉ करता है and supplies to AC input to amplify AC signal. ये बात समझ में आ रही है? एम्पलीफायर ऐसे ही तो काम करता है, डीसी से एनर्जी लेके एसी को देता है, जिससे एसी सिग्नल आपका एम्पलीफाई हो जाता है। और वहीं पे oscillator maintains constant energy throughout.
ये कहीं से एनर्जी लेता थोड़ी है, इसको एक बार एनर्जी आपको देनी है, फिर वही एनर्जी आपकी ऑसिलेट करती रहेगी। बाकी तो दूसरा डिफरेंस आप क्या ही दोगे sir, negative feedback positive feedback. Amplifier में नेगेटिव फीडबैक होता है, ऑसिलेटर में पॉजिटिव फीडबैक। लेकिन बेटा कम आपको ये भी तो ध्यान देना है ना, कंसेप्चुअली दोनों में क्या फर्क है, दोनों का वर्किंग ही अलग है, दोनों का वर्किंग ही अलग है, ठीक है। वहां पे हम क्या कर रहे हैं, एक एसी इनपुट देके उसमें डीसी से खींची हुई एनर्जी देते हैं, जिससे कि उसकी एनर्जी और उसका एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है। यहां सोर्स से एक बार एनर्जी लेते हैं और लगातार उसको हम चलाते रहते हैं, है ना। बाकी एक पॉइंट हम लिख देते हैं नेगेटिव और पॉजिटिव फीडबैक वाला, कि amplifiers use negative feedback while oscillators use positive feedback. ठीक है जी, चलो जी अब पहले ऑसिलेटर की तरफ चलें। पहला ऑसिलेटर काफी फेमस ऑसिलेटर है जो आप लोग इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे तो मेजरमेंट के अंदर भी पढ़ते हैं, जिसको कहते हैं वेन ब्रिज। बताओ चला जाए क्यों भाई, वेन ब्रिज ऑसिलेटर की तरफ चलें? हाँ जी, अब वेन ब्रिज ऑसिलेटर में देखो क्या है, <clears throat> ये एक आपका इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है। ये क्या है, एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है। और ये देखो यहां से आ रहा है आपका पॉजिटिव फीडबैक। <clears throat> क्या आ रहा है, पॉजिटिव फीडबैक। अब आप में से बहुत सारे बच्चे सोचेंगे सर यहां तो नेगेटिव फीडबैक भी दिख रहा है, तो आपने कैसे डिसाइड किया कि ये पॉजिटिव फीडबैक है या नेगेटिव? देखो क्या होता है ना, जब आपके नेगेटिव फीडबैक में कैपेसिटर्स आ जाते हैं तब हम हमेशा ये नहीं कह सकते कि वर्चुअल ग्राउंड लगेगा V positive equal to V negative. उसका रीजन, उसका रीजन सिंपल सा है कि कैपेसिटर की वोल्टेज सडनली बदल के उतना नहीं हो सकती जितनी कि पॉजिटिव टर्मिनल की होगी। तब वर्चुअल ग्राउंड इसीलिए नहीं लगा पाते। <clears throat> जब कभी नेगेटिव टर्मिनल पे हमारे कैपेसिटर्स नजर आने लगते हैं ना, तो हम लोग क्या बोल देते हैं, that we can not apply virtual ground because the voltage of negative terminal may not match with the voltage of the positive terminal. ठीक है, अब बात यह होती है वेन ब्रिज ऑसिलेटर की खासियत क्या होती है बेटा, इसकी सिर्फ और सिर्फ एक पहचान आपको याद रखनी है कि यहां पे एक आरसी नेटवर्क सीरीज में होता है, एक पैरेलल में। दो इंपिडेंस यूज होती हैं, एक जहां आर और सी सीरीज में होता है, एक जहां आर और सी आपका पैरेलल में होता है। <clears throat> बात समझ में आ गई? तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि how to recognise one RC series network और एक आरसी पैरेलल नेटवर्क। ठीक है जी। अब ये आउटपुट टर्मिनल का वोल्टेज V naught है, और आप एक चीज जानते हैं बेटा बहुत अच्छे से कि ओपैम्प का इनपुट करंट होगा जीरो। तो आप मुझे पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज बता सकते हो इस सर्किट में? आप मुझे V plus और V minus बता सकते हैं? <clears throat> तो हम कहेंगे V plus क्या होगा, V naught into R three by R three plus R four, ये हो जाएगा। V minus क्या होगा, नेगेटिव टर्मिनल का voltage V naught Z one by Z one plus Z two, ये होगा। एक इन्वर्टिंग टर्मिनल का और एक नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का, और दोनों का जो डिफरेंस है वो कहलाएगा एक तरह से फीडबैक वोल्टेज, आप कह दो V positive minus V negative. यही तो ओपैम्प के अंदर जा रहा है ना बेसिकली, यही तो ओपैम्प के अंदर जा रहा है। तो देखो R three by R three plus R four minus Z one by Z one plus Z two V naught, ठीक है, ये हुआ। तो यहां से बीटा मिल गया मेरे को। एक चीज सोचो, यहां से बीटा मिला कि नहीं मिला? Beta is V F by V naught, तो ये हो गया R three by R three plus R four, समझे? अब मैंने तुम्हें फ्रीक्वेंसी निकालना कैसे सिखाया है, मैंने क्या बोला है, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के कैसे डिसाइड किए, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर ऐसे डिसाइड किए। वैसे यहाँ पे ना इन्वर्टिंग एम्पलीफायर की ऐसा जरूरत है नहीं, इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं है। इसका रोल जब आएगा ना तब बताऊंगा इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का पर्पस क्या था। अभी समझो जरा, यहाँ पे मैंने ये बोला ओपैम्प के अंदर जो फीडबैक वोल्टेज आ रही है, क्योंकि दोनों ही फीडबैक है ना आपके पॉजिटिव नेगेटिव, तो आपने ये फीडबैक वोल्टेज बोला जो ओपैम्प के अंदर जा रही है, ठीक है। अब मैंने आपको फ्रीक्वेंसी निकालने का तरीका क्या बताया था कि इमेजिनरी पार्ट बीटा का जीरो कर दो, ठीक है। अब देखिएगा जो Z1 है वो R1 और C1 parallel है, R1 parallel 1 by SC1, और जो Z2 है वो R2 plus one by S C two है। तो अब आप क्या कह रहे हो, बीटा बेसिकली क्या हुआ, R3 by R3 plus R4 minus Z1 by Z1 plus Z2 R1 by 1 plus S C one R one Z one plus Z two. अब अगर आप एलसीएम ले लो ना इसका नीचे वाली टर्म का, S C two R one S C two R one plus one plus S C one R one one plus S C two R two, ठीक है भाई। अब बीटा में, बीटा में अगर आप एस की जगह, आज और कल के लिए वीडियोस प्राइवेट कर दीजिए, कर देंगे भाई, ऐसी डिमांड वैसे पहली बार आई है, चलो ये भी अच्छा आइडिया है। अब देखो बीटा में एस की जगह आप जे ओमेगा डाल दीजिए, minus J omega. अब यार एक चीज सोचिए, यहां पे पहली टर्म तो प्योरली रियल ही है, पहली टर्म में तो कुछ इमेजिनरी पार्ट है ही नहीं, करेक्ट। तो बीटा का जब इमेजिनरी पार्ट लेना है तो सेकंड टर्म से ही लेना चाहिए ना हमको। बीटा इमेजिनरी पता है कैसे लोगे? या तो ऐसा करो अभी बीटा कोई और सिंप्लीफाई कर लो, बाद में बीटा इमेजिनरी की बात करते हैं। जे ओमेगा से ना एक काम करो, डिवाइड कर दो, तभी चीजें सही हो पाएंगी। जे ओमेगा से अगर डिवाइड कर दोगे C two R one one by J omega, J omega का स्क्वायर, तो जे ओमेगा बचेगा R one R two C one C two, ठीक है। और फिर, फिर आप क्या कहोगे, जे ओमेगा, जे ओमेगा से जे ओमेगा कट जाएगा, आर वन सी वन, देखो ये हुआ। अब आप कह रहे हो कि beta must be real, beta real होना चाहिए, यानी बीटा में ये जो इमेजिनरी टर्म्स हैं ये जीरो जानी चाहिए, मानते हो ये बात? मानते हो सभी लोग कि बीटा अगर रियल होगा तो इसमें जो इमेजिनरी टर्म्स हैं one by J omega plus J omega R one R two C one C two, ये आपके जीरो जाने चाहिए, ठीक है जी। तो अब जे से अगर मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, one equal to omega square, देखो यहां से ओमेगा आ जाएगा ना, ये आ गया, ये आ गई फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। एक बार आपको ओमेगा मिल गया मेरे भाई, तो बीटा में क्या बचा बताइए? बीटा में बचा आर थ्री है ना ऊपर, हाँ R three by R three plus R four minus C two R one by C two R one plus, ये टर्म बच गई ना, R one R C one plus R two C two.
ये हुआ। अब मैं क्या कहता हूं कि gain of op amp, gain of op amp A tends to infinity, therefore beta must tend to zero, ताकि मॉड ऑफ ए बीटा वन रहे। अगर बीटा टेंडिंग टू जीरो हो जाता है तो आप इसका रेसिप्रोकल लिख के लिख सकते हो, C one R one plus C two R two by C two R one. तो ये हुआ one plus R four by R three, one plus C one by C two plus R two by R one. One से वन कट गया। तो एक और कंडीशन हमारे पास यहां निकल के आई, इसको हम बोलते हैं बेटा कंडीशन फॉर ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं? Condition for oscillation. तो एक तो ये कंडीशन आ जाती है, ये कंडीशन भी आपको ध्यान रहनी चाहिए। गेट में एक बार एक नंबर के क्वेश्चन में ये कंडीशन मांग ली गई थी, this is the condition for oscillation. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी ना तभी आपका वीन ब्रिज ऑसिलेटर ऑसिलेट करेगा, और कितनी फ्रीक्वेंसी पे ऑसिलेट करेगा, one by R one R two C one C two under root, या फिर अगर फ्रीक्वेंसी आपको लिखना है वन अपॉन में two pi root over R one R two C one C two. ये हो गया भाई, ठीक है। थीटा मेरे भाई ओपैम्प का आपने कौन सा वोल्टेज लिया है? वीएफ लिया है ना, वीएफ ही तो लिया है। तो फिर वीएफ जो है किस में लग रहा है? ओपैम्प में लग रहा है ना। देखो ये हम बोल रहे हैं, ये जो ओपैम्प है इसका इनपुट है वीएफ, आउटपुट है वी नॉट। तो ओपैम्प का ओपन लूप गेन कितना लेते हो? इन्फिनिटी लेते हो ना, क्योंकि V naught equal to A V F, यही तो लिखोगे। तो हम कह रहे हैं अगर ए इन्फिनिटी है तो beta must come out to be zero, ठीक है भाई। तो आपको ये कंडीशंस ध्यान रखनी है, ये कंडीशन और फ्रीक्वेंसी। और बहुत बार पता है इसको एज अ ब्रिज नेटवर्क भी बना दिया जाता है।
इसको ना एज अ ब्रिज नेटवर्क भी बना देते हैं। We not आ गया। अब पॉजिटिव टर्मिनल पे क्या था आपका, आर थ्री और आर फोर था। वी नॉट से पॉजिटिव टर्मिनल पे आपका आर थ्री और आर फोर था। इसको कैसे दिखाएं, और इधर से एक नेगेटिव टर्मिनल पे एक तो ग्राउंड था, और नेगेटिव टर्मिनल और ग्राउंड के बीच में क्या था, देखो नेगेटिव टर्मिनल और ग्राउंड के बीच में आर वन सी वन, देखो जरा, और नेगेटिव टर्मिनल और वी नॉट के बीच में क्या था, आर टू और सी टू पैरेलल में। वी नॉट और पॉजिटिव टर्मिनल के बीच में मेरे ख्याल से आर फोर था, और फिर ग्राउंड तक आर थ्री था, यही था ना। हाँ, वी नॉट से पॉजिटिव टर्मिनल आर फोर और ये आर थ्री। अब पॉजिटिव टर्मिनल देखो ऐसे, ये हमने बनाया, ठीक है जी। अब यहां पे देखिए कंडीशन क्या है, कुछ ऐसी कंडीशन है। यहां पे अगर देखोगे ना, ऊपर वाला रेजिस्टेंस R four upon R three, ऊपर वाला रेजिस्टेंस आर टू अपॉन नीचे वाला रेजिस्टेंस आर वन। कैपेसिटर के केस में उल्टा, क्योंकि कैपेसिटर की इंपिडेंस होती है one by S C, capacitor की इंपिडेंस होती है वन बाय एस सी। ये बात समझ में आ गई? तो इसीलिए कैपेसिटर में रेशियो जो है ना उल्टा, ठीक है, आपका कैपेसिटर में जो रेशियो है वो उल्टा चल रहा है, यानी नीचे वाला कैपेसिटर अपॉन ऊपर वाला कैपेसिटर। और ओमेगा तो आप जान ही गए। अब अच्छे से क्लियर हो गया भाई आरसी फेस, सॉरी ये वेन ब्रिज ऑसिलेटर, बताओ वेन ब्रिज ऑसिलेटर अच्छे से क्लियर है सभी को? One by root two under root R one R two C one C two, parallel ground से था, अच्छा पैरेलल वाला ग्राउंड से था, सीरीज वाला इधर था। चलो फिर इसको चेंज कर देते हैं।
ठीक है जी, ये लो, क्लियर है। चलो, अरे भगवान, ये लोग सुधरेंगे नहीं स्पैम किए बिना ना, पता नहीं क्या चाहते हैं। चल अब देखें भाई इसके बारे में और कुछ बातें, इसके एडवांटेजेस क्या हैं। आप इसको ऑडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की तरह यूज कर सकते हो। ऑडियो फ्रीक्वेंसी माने लो फ्रीक्वेंसी। और जब आप सिग्नल जनरेटर यानी फंक्शन जनरेटर बनाते हो, वहां पे मेन ऑसिलेटर आपका कौन होता है? मेन ऑसिलेटर होता है वीन ब्रिज ऑसिलेटर। तो this is the master oscillator. लेकिन पता है इसका एक ड्रॉबैक भी है। ड्रॉबैक क्या है भाई कि देखो ओपैम्प का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप जानते हो, ओपैम्प का आपने फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स पढ़ा है ना, ये एक हाई पास फिल्टर की तरह होता है, सॉरी लो पास फिल्टर की तरह। It is similar to low pass filter. तो इसका जो गेन होता है वो कैसा होता है, one plus J F by F H, ये होता है ना। तो इसका जो एंगल है वो होता है minus tan inverse F by F H, यानी ये फेज लैग देता है। नेगेटिव फेज शिफ्ट का मतलब है ये फेज लैग देता है। तो अगर आपको ए बीटा वन करना है तो जितना ये लैग दे रहा है उतना ही आपको लीड जनरेट करना पड़ेगा by means of a compensating network. तो आपको एक एक्स्ट्रा नेटवर्क लगाना पड़ेगा जो कि इसके लैग को कंपेंसेट करेगा। That is called as the compensation network. मुझे बताओ ये बात क्लियर हो गई? ये बात क्लियर हो गई? जल्दी से बोलो। चलो अब अगले पे आते हैं भैया, RC phase shift oscillator. RC phase shift oscillator. अब इसके अंदर देखो भाई, ये जो है ये एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है। अब तो सबको नजर आ रहा है ये एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है। कैसे सर? क्योंकि बेटा एम्पलीफायर के कौन से टर्मिनल में तुम इनपुट दे रहे हो? इन्वर्टिंग टर्मिनल में, यहां पे दे रहे हो ना, वीएफ में। तो एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हुआ। और आगे ये जो आपका आर और सी वाला नेटवर्क है, that is your feedback network, जिसको कहते हैं आरसी फेज शिफ्ट नेटवर्क।
This is your feedback network. तो फीडबैक नेटवर्क आपने किसकी मदद से बनाया? आरसी नेटवर्क की। तो ये वाला जो वोल्टेज है बेटा ये वी नॉट है और फीडबैक नेटवर्क का जो आउटपुट है that is V F. Feedback network का जो आउटपुट है दैट इज वी एफ। ये बात बताओ, ये क्लियर हुई? ये क्लियर हुआ? इसको कहां पे यूज करते हैं बेटा? अगर आपको एक अच्छी शेप वाले, अच्छी वेवफॉर्म वाला साइन वेव चाहिए तो आप आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर का यूज कर सकते हैं। ये as a local oscillator, local oscillator माने जो सिर्फ उस सर्किट के लिए है। ग्लोबल ऑसिलेटर क्या होगा या यूनिवर्सल ऑसिलेटर क्या होगा? जो सारे कंपोनेंट्स के लिए एक ऑसिलेटर हो। तो ये लोकल ऑसिलेटर की तरह काम आता है सिंक्रोनस रिसीवर में। कम्युनिकेशन में आप पढ़ते हो सिंक्रोनस रिसीवर, वहां पे जो आपका साइन वेव जनरेट करेगा वो होगा RC phase shift oscillator. Musical instruments के लिए और हमारे लैब्स के पर्पज में भी आता है आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर। ठीक है, तो यहां पे एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, एक आरसी फेज शिफ्ट नेटवर्क है। अब ये इन्वर्टिंग एम्पलीफायर बेटा कितना फेज शिफ्ट देगा? 180 डिग्री शिफ्ट देगा। तो अगर आपको ए बीटा 1 करना है तो ये फीडबैक नेटवर्क को भी 180 डिग्री शिफ्ट देना होगा। तो हम कह देते हैं तीन सेक्शन है ना आर और सी के, देखो C R C R C R, तो हम कहते हैं टोटल 180 चाहिए। अगर तीनों 60 60 दे दें तो भी हमारा काम हो जाएगा, राइट? अगर तीनों 60 60 दे दें तो भी हमारा काम हो जाएगा। लेकिन पता है क्या, अगर आप एक सी और आर का सेक्शन लो और ऐसे तीन गेन मल्टीप्लाई कर दो तो आपको टोटल नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां लोडिंग इफेक्ट है। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, देखो ये मेरा फीडबैक नेटवर्क है, ये क्या है मेरा फीडबैक नेटवर्क है। लेकिन अब अगर आप सोचो कि सर एक आरसी का सेक्शन लेता हूं, उसका ट्रांसफर फंक्शन निकालूंगा और तीन का मल्टीप्लाई करके आ जाएगा, तो गलत बात है, क्योंकि भैया लोडिंग इफेक्ट है यहां पे, यहां पे बीच में आइसोलेशन नहीं है दो दो सेक्शंस के, यानी एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में करंट जा रहा है। तो मैं क्या बोल रहा हूं यहां पे, हम क्या बोल रहे हैं, we can not directly multiply. ये वाला एम्पलीफायर काफी, सॉरी ऑसिलेटर काफी इंपॉर्टेंट है। We can not directly multiply transfer function of each of the RC section as there is loading effect.
As there is loading effect. ठीक है, लोडिंग इफेक्ट के कारण तीनों डायरेक्टली नहीं मल्टीप्लाई हो सकते। बेटा मैं कम्युनिकेशन नहीं पढ़ाता हूं मेरे भाई, बाकी कम्युनिकेशन का क्रैश कोर्स तुम लोग का जरूर लगेगा, टेंशन क्यों ले रहे हो। अब ध्यान से सुनिएगा, यहां पे तो करंट जीरो है, तो आप पता है V2 से VF निकाल सकते हो वोल्टेज डिवीजन से। देखिएगा जरा, VF equal to V2 into R upon R plus one by S C. ये हो गया ना, ये आ गया भाई। अब यहां से V2 निकल गया एक तरह से, क्योंकि V2 तो मेरा माना हुआ वेरिएबल है ना, ये हो गया। देखो V2 आ गया। अब मुझे क्या चाहिए बेटा, मुझे V0 और VF का रिलेशन चाहिए। बेसिकली VF by V0 निकालना चाहता हूं ताकि बीटा आ जाए। तो बीच में एक नोड पे मैंने V1 माना। अब V1 कैसे निकाला जाए, हमारे पास V2 का वोल्टेज है VF की टर्म्स में, V1 भी निकालने को तो निकाल ही सकते हो बेटा। देखो यहां से तुम कह सकते हो अगर I निकालना है तो I ना दो करंट्स का सम होगा, I डैश और I डबल डैश। तो I डबल डैश जो है ना यहां पे भी जा रहा है, यानी VF by R। तो हम लोग यहां पे क्या बोलते हैं कि I, देखो I dash plus I double dash, I dash कितना है भाई V2 by R, और I डबल डैश दूसरे वाले रेजिस्टेंस में जा रहा है VF by R। V2 की जगह क्या डाल दोगे भाई, VF one plus S C R by S C R, और नीचे एक आर है, तो VF by R common ले लो ना, यहां पे एलसीएम ले लो, ठीक है। अब एक बार ये आई आ गया तो आप V1 निकाल सकते हो ना, V1 equal to V2 plus I upon S C. तो V2 क्या है, VF One plus S C R by S C R, I by S C क्या होगा, वी एफ बाय, देखो यहां पे आर है ना और एक एस सी आ गया, तो नीचे एस सी आर का square one plus two S C R. ठीक है, ये क्लियर हुआ। अब आप एलसीएम ले लो। नहीं बेटा, जितना तुम्हें चाहिए क्वेश्चन उतना तो नहीं आता गेट में ऑसिलेटर से। अब मुझे पता नहीं तुमको कितना चाहिए ऑसिलेटर से सवाल। कोई भी चीज पढ़ने लगो थोड़ी सी उसमें मेहनत लगेगी, तुरंत सोचेंगे इससे तो सवाल आएगा ही नहीं, है ना। चलो अब जल्दी से इधर आ जाओ। एनालॉग के प्लेलिस्ट का सीक्वेंस डिस्टर्ब हो गया है। नहीं बेटा, उसमें वीडियो प्राइवेट हो गए, डिस्टर्ब नहीं हुआ है सीक्वेंस। आ जाओ, अब एलसीएम ले लो बेटा, एससीआर का स्क्वायर, ठीक है, तो इसमें पूरा एससीआर मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये टर्म बनेगी एससीआर और two S C R, three S C R plus one, ये आ गया। ठीक है, अब इसके बाद क्या होगा, we one मेरे को मिल गया, अब we not चाहिए। अब भाई यहां पे I current जा रहा है, इधर जा रहा होगा वी वन बाय are, तो ये करंट I one हो गया। देख रहे हो कितनी मेहनत है। अब ये I one हो गया, I one निकालना है, V one by R plus I, फिर we not क्या होगा, V one plus I one by S C, V one plus V one by S C R plus I by S C, I by S C, I era, I by S C अगर करोगे V by S C R का स्क्वायर, ठीक है, और one plus two S C R. अब we one है V F by S C R, फिर V F V one by S C R अभी तुमको लग रहा होगा कितनी मजदूरी है, तुम्हें देख के डर लग रहा है, सोचो मैं तो कर रहा हूं। वी एफ बाय, अब देखो ये तो क्लियर है कि एस सी आर का क्यूब एलसीएम में आएगा, राइट। एस सी आर का क्यूब एलसीएम में आ जाएगा ना, तीनों टर्म में देखो ना, एलसीएम में एस सी आर का क्यूब आ जाएगा, करेक्ट। अब देखो यहां पे एस सी आर का क्यूब बन जाएगा, S C R square into S C R, क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में एस सी आर का स्क्वायर है ना, और एलसीएम आपने क्यूब लिया है, तो पहली टर्म बन गई एस सी आर का क्यूब ऊपर में, ठीक है। अब ये थ्री एस सी आर का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एस सी आर का स्क्वायर यानी फोर, और ये भी टू एस सी आर का स्क्वायर बनेगा यानी सिक्स, तो सिक्स एस सी आर का स्क्वायर, ठीक है। अब ये हो जाएगा एस सी आर, यहां पे आएगा थ्री एस सी आर यानी फोर, और ये भी बनेगा एस सी आर यानी कि फाइव, फाइव एस सी आर, ठीक है। और यहां से बचा एक वन, तो ये वन आ जाएगा, ठीक है भाई। अब बीटा जो है, लो हो गई सारी मेहनत सफल, बीटा आ गया ना, एस सी आर का क्यूब। अब आगे मेहनत नहीं है, ये बीटा निकालना टफ है। और देखो अगर एग्जाम में स्टैंडर्ड सर्किट आया जिसमें तीन ही सेक्शन हुए, तब तो तुम फॉर्मूला याद करके कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर नॉन स्टैंडर्ड सर्किट आया तो मैंने तुम्हें यह भी दिखाया कि डिराइव कैसे हुआ, समझ रहे हो। लिखने को तो मैं डायरेक्ट लिख देता ये एक्सप्रेशन कि ये बीटा आएगा, लेकिन अब तुम्हें समझ आ गया ना ये बीटा आता कैसे है। हैं यार मैंने डाला है यार, कैसी बात कर रहे हो रोहित। हम्म, जस्ट अ मिनट, देखो भाई कहाँ गई हमारी प्लेलिस्ट, दब गई।
Active filter part one part two, negative feedback application part one part two, तो है तो बताओ और क्या ढूंढना चाह रहे हो? Basics of op amp, characteristic of op amp, negative feedback application part one part two, assignment discussion, non linear application, active filter, assignment discussion, feedback amplifier, oscillators, है तो सारी चीजें बेटा। होगा जब पब्लिक होगा तो बता देंगे, ऐवें ही तुम लोग परेशान हो। प्लेलिस्ट में ही तो है, अभी मैंने प्लेलिस्ट में ही तो खोल के दिखाया भाई रोहित। हाँ जी, अब आ जाओ। अब हमें क्या करना होता है, बीटा को जे ओमेगा में कन्वर्ट करना होता है। जे का क्यूब माइनस जे होता है ना, जे का स्क्वायर माइनस वन। अब आपको बीटा का इमेजिनरी पार्ट जीरो करना है, ठीक है, बीटा का इमेजिनरी पार्ट जीरो करना है तो ऊपर जे है ना, एक चीज ध्यान से सुनना, अगर ऊपर जे है नीचे भी जे वाला पार्ट बन जाए तो रियल आ जाएगा, ऊपर जे नीचे जे कैंसिल हो जाएगा ना, सोच के देखो, ऊपर जे नीचे जे कैंसिल हो जाएगा। तो मैं कहता हूं नीचे का ना रियल पार्ट जीरो कर दो, फिर ऊपर भी इमेजिनरी नीचे भी imaginary, which will become real. तो बीटा इमेजिनरी जीरो करने का मतलब है नीचे का रियल पार्ट आप जीरो कर दो। लॉजिक समझ आ रहा है? फिर इमेजिनरी अपॉन इमेजिनरी जीरो हो जाए, रियल हो जाएगा ना। तो यहां से ओमेगा क्या आ गया, one by R C root six. ये आ गई फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। बोलो, ये फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन बन गई। अब अगर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन को आपको मिल चुका है तो आप मुझे बताओ बचा हुआ बीटा क्या होगा। Now beta will be minus j omega C R का क्यूब, और नीचे क्या बचेगा, minus J omega C R का क्यूब plus five J omega C R. Omega C R एक तो कट ही गया और जे से जे कट गया, तो ओमेगा सी आर का square by omega C R का square minus five. Omega C R का स्क्वायर कितना है भाई? One by six minus one by twenty nine. अब गेन ए कितना है? ये एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है ना, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन कितना होगा भाई बताइए? Minus R two by R one, यही होगा minus R two by R one. तो बीटा तो माइनस वन बाई ट्वेंटी नाइन आ गया, ए है minus R two by R one, तो जब आप ए बीटा को वन करेंगे तो इसका मतलब R two by twenty nine R one is one, तो are to कितना आ गया ट्वेंटी नाइन आर वन। और आपको ये दिख रहा है बीटा नेगेटिव आ रहा है, माने बीटा भी 180 डिग्री का शिफ्ट दे रहा है, बीटा भी आपको 180 डिग्री का शिफ्ट दे रहा है क्योंकि इन्वर्टिंग एम्पलीफायर ने 180 का शिफ्ट दिया था, तो दोनों 180 180 का शिफ्ट दे रहे हैं। क्लियर हुआ? अब समझ आया बार्क हुसैन क्राइटेरिया कैसे लगता है? जल्दी से बोलिए, बार्क हुसैन क्राइटेरिया कैसे लगता है, क्लियर हुआ? अब देखो यहां पे ओपैम्प के इन्वर्टिंग एम्पलीफायर की जगह आप चाहते तो बीजेटी का कॉमन एमीटर एम्पलीफायर भी ले सकते थे। ये देखो ना, ये बीजेटी का कॉमन एमीटर एम्पलीफायर है जिसका बायसिंग हमने किया है किससे, R1, R2, RC और RE से। और यहां पे हमने एमीटर पे एक कैपेसिटर लगा दिया है CE, which is a kind of a bypass capacitor. तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, op amp inverting amplifier, op amp inverting amplifier can be replaced, can be replaced by BJT common emitter amplifier, है ना, बीजेटी का कॉमन एमीटर एम्पलीफायर ले सकते हो। अब देखो इसके अंदर हम लोग ना पूरा का पूरा डेरिवेशन नहीं कर रहे हैं बेटा, पूरा का पूरा डेरिवेशन नहीं कर रहे हैं, मैं फ्रीक्वेंसी लिखवा रहा हूं।
वैसे तो देखो इसका चांस कम है आने का, फिर भी अगर कभी अपनी किस्मत फूटी हो तो अपने को पता होना चाहिए। यहां पे ना फोर के का फैक्टर एक्स्ट्रा आ रहा है, जैसे वहां तो one by two pi R C root six आता, वहां सिर्फ रूट सिक्स आ रहा था, यहां root four K plus six आ रहा है, जहां पे कि के, के की वैल्यू है आर सी बाय आर. कितनी है? आर सी बाय आर. ये बात समझ में आ गई? आर सी क्या है? कलेक्टर रेजिस्टेंस। आर क्या है? इस आरसी नेटवर्क का रेजिस्टेंस। आरसी ये वाला रेजिस्टेंस है, ठीक है जी। अब इसके अंदर ना एक कंडीशन भी होती है बेटा, कंडीशन भी होती है एच एफ ई पे, ठीक है। एच एफ ई माने क्या होता है भाई, जल्दी से बताओ। एच एफ ई क्या होता है? बीटा होता है ना। तो H F E is greater than four K plus twenty three plus twenty nine by K. H F E माने बीटा, बीटा इससे बड़ा होना चाहिए, ठीक है। बीटा इससे बड़ा होगा तभी ये आपका काम करेगा। बात क्लियर हो गई ना? चल अब सेम वे में बेटा हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग ये भी कर सकते हैं कि inverting op amp amplifier, inverting op amp amplifier replaced by common source amplifier, क्योंकि कॉमन सोर्स भी तो इन्वर्टिंग ही होता है। और मॉसफेट में एक फायदा होता है, जैसे ओपैम्प का इनपुट करंट जीरो होता है, ऐसे मॉसफेट का भी इनपुट करंट आपका जीरो होता है, ठीक है। आपका ऐसे ही मॉसफेट का भी इनपुट करंट जीरो होता है, ठीक है। तो ये फायदा है कि ये बीजेटी को, सॉरी, ओपैम्प को ज्यादा रिजेंबल करता है, और इसी कारण से इसकी भी जो फ्रीक्वेंसी आती है वो ओपैम्प वाली ही आती है, ठीक है। Same as op amp because input current is zero, है ना। ओपैम्प की तरह इसका भी इनपुट करंट जीरो होगा। देखो ना, ये इनपुट यहीं तो ला रहा है वापस से, तो यहां पे कोई करंट आ ही नहीं रहा होगा। लेकिन बीजेटी वाले में देखो, ये जहां लेके जा रहा है यहां पे तो एक फीडबैक करंट बन रहा है ना, आईएफ। बताओ, यहां पे तो एक फीडबैक करंट बन रहा है आपका बीजेटी वाले में, ठीक है। ये दिखा रखा है, जो आर आई डॉटेड है ना, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है सुशोभन, ये एक्चुअली कनेक्टेड नहीं है, लेकिन वहां पे आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल सकते हो विच इज आर आई, इसीलिए डॉटेड दिखाया है। चमक गया ये? जल्दी से बताओ, ये क्लियर हुआ? अब यहां पे ना बीटा जो आता है वो minus one by twenty nine आता है। तो ए बीटा वन करने के लिए A must be minus twenty nine, ठीक है, तो mu must be greater than twenty nine. Mu तो आप जानते हो ना, जी एम आर नॉट होता है, वो मैक्सिमम गेन होता है किसी भी आपका मैक्सिमम गेन होता है मॉसफेट या एफईटी एम्पलीफायर का। भूल गए क्या? म्यू का मैंने वैल्यू बताया था जी एम आर नॉट, तो G M R naught must be greater than twenty nine, ये मैक्सिमम गेन है ना। तो मॉसफेट का जो भी गेन आएगा वो म्यू से कम ही आएगा, क्योंकि सोर्स रेजिस्टेंस आ जाएगा, लोड रेजिस्टेंस आ जाएगा, तो गेन कम हो जाता है, ये मैक्सिमम गेन होता है ट्वेंटी नाइन। चलो ये क्वेश्चन देखो जरा फटाफट से, इससे पहले मैं एलसी ऑसिलेटर पे जाऊं, कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूं, फटाफट पहचानो ऑसिलेटर और फ्रीक्वेंसी बताओ। और चैट में कोई नहीं लिखेगा, पहले फ्रीक्वेंसी निकाल के आंसर लिखना, ये मत बताना कौन सा ऑसिलेटर है, ठीक है, पहले फ्रीक्वेंसी निकालो। कई लोग होते हैं ना ज्ञान देने लगते हैं, ज्ञान नहीं चाहिए, रैंक चाहिए, ठीक है बेटा। इस पे मैं कई वीडियो बना चुका हूं शानवी कि मोटिवेशन कैसे मेंटेन रखना है। मेरा अगर रिसेंट का कोई भी मोटिवेशनल वीडियो देखोगे उसमें इस पे बात जरूर हुई है। Thirty three point eight six, बाकी लोग बताओ। देखें, देखो ये है आपका वीन ब्रिज ऑसिलेटर, यहां पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, आर सी, दोनों की वैल्यू सेम है ना, दोनों रेजिस्टेंस भी बराबर हैं और दोनों कैपेसिटेंस भी बराबर हैं। रेजिस्टेंस है वन किलो ओम, कैपेसिटेंस है फोर पॉइंट सेवन माइक्रोफैरेड, तो ये हो गया हजार बटे थर्टी थ्री पॉइंट एट सिक्स, ठीक है भाई। और ना कंडीशन भी चेक कर लेना, जैसे one two by one is two, one by one plus 4.7 by 4.7। तो रेशियो 2 अब मैच हो रहा है ना, ऊपर वाले का two upon one equal to one upon one plus four point seven upon four point seven, तभी हो पाएगा ऑसिलेशन। अगला देखो जरा, the phase shift oscillator shown operate at 80 kilohertz, value of resistance RF is, बताइए आरएफ की वैल्यू। 80 किलोहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी दे रखी है, आरएफ की वैल्यू पूछ रहा है। आया आंसर? देखो ये आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर है, तो फ्रीक्वेंसी जो होगी 80 kilohertz 1 upon 2 pi RC root six होगी, ठीक है। तो यहां से आर निकाल लो, सी 100 पीको फैरेड है ना, 100 पीको फैरेड को आप 10 की पावर माइनस टेन लिख सकते हो। 8.121 किलो ओम। अब ये जो आरएफ होता है गेन के अनुसार ये 29 आर होगा, गेन ऑफ एम्पलीफायर से अगर सोचो तो ये आ रहा है 235.55 किलो ओम, यही आ रहा है, बताओ। चलो बहुत ही बढ़िया। अगला देखें भाई, the value of C required for sinusoidal oscillation of frequency 1 kilohertz. तो देखो ऑसिलेटर पे बड़े इजी क्वेश्चन बनते हैं, ऐसा टॉपिक नहीं है जो तुम ना कर पाओ। नॉन इन्वर्टिंग का इन्वर्टिंग ही तो है। अच्छा ये, हाँ ये थोड़ा सा गड़बड़ दे रखा है, ये ऐसे होगा, इसमें इन्वर्टिंग ही बनाना पड़ेगा क्योंकि आरसी फेज शिफ्ट वाला जो नेटवर्क है वो 180 डिग्री का शिफ्ट देता है ना साई, तो मजबूरी है इन्वर्टिंग ही होगा।
क्या आ रहा है सी? हमें वन किलो हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी चाहिए अमन। देखो ये कौन सा ऑसिलेटर है, सर्किट देख के पहचानना है, वीन ब्रिज ऑसिलेटर है। ठीक है जी, तो ये जो वन किलो हर्ट्ज है, यहां पे देखो आर और सी बराबर है ना, तो R one R two C one C two भी अगर लिखोगे तो आर सी बन जाएगा। ठीक है, तो टेन की power minus six upon two pi, तो वन बाय टू पाई, आ, ये आ रहा है point one five nine microfarad, ये बन रहा है पॉइंट वन फाइव नाइन माइक्रोफैरेड। ठीक है भाई, चलो अगला देखो। A Wien bridge oscillator is shown in the figure, the bridge is balanced when. Condition पूछ ली, ऐसा ही गेट के अंदर सवाल पूछा गया था भाई, कंडीशन और फ्रीक्वेंसी। कम ऑन एवरीवन, फटाफट से बताइए, ये सी वन आर वन है या are to C to है या आर थ्री और नीचे वाला आर फोर है? सी क्या है भाई, R three by R four. अगर R three by R four करोगे, इधर से R one by R two plus C two by C one, R one by R two plus C two by C one, यानी सी आ जाएगा, सी आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया। चलिए अगला, the Wien bridge oscillator is shown in the figure, frequency पूछ रहा है भाई। चलिए फ्रीक्वेंसी निकाल दो जरा फटाफट से इसकी। मजा आ रहा है ना oscillators के सवालों में, काफी इजी लग रहा होगा। तो जितनी भी मेहनत हमने डेरिवेशन में की, अब देखो तुमको कितनी सुविधा है उसकी वजह से। ऑप्शन बोलो अमन, तुम कुछ अलग ही आंसर दे रहे हो भाई, दुनिया से हटके। ऐसा तो नहीं है कहीं कुछ और बातचीत चल रही है बीच में, हमारी चैट में कुछ टाइप कर दे रहे हो भाई, दो दो टैब खुले हो। सी आ रहा है, देखें, देखो फ्रीक्वेंसी होगी R one R two C one C two, R one R two कितना होगा, two into hundred, C one two nano और पॉइंट फाइव माइक्रो। तो ये टेन की पावर माइनस फिफ्टीन हुआ और ये टेन की पावर सिक्स हुआ, तो टेन की पावर माइनस नाइन। यूनिट्स पे ध्यान देना भाई, है ना, दो सौ, चार सौ, दो सौ, हम्म, थ्री फिफ्टी फाइव पॉइंट एट एट, तो आंसर विल बी सी। बहुत ही बढ़िया। इसी का अगला पार्ट देखो भाई, at frequency of oscillation the feedback factor beta is, frequency of oscillation पे बीटा कितना होगा, इस सर्किट का बीटा पूछ रहा है। जीरो होता है ना, वन बाय ए, यहां पे ओपन लूप गेन से निकालते हैं ना तो जीरो होता है, याद नहीं है अभी बीटा जीरो किया था आरसी इसके अंदर आपका वीन ब्रिज ऑसिलेटर में बीटा इज जीरो क्योंकि open loop gain is infinity. अब आ जाओ एलसी ऑसिलेटर पे। अब देखो एलसी ऑसिलेटर कैसे बनाया जाता है। ये ऊपर में हम लेते हैं बेटा एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। क्या लेते हैं ऊपर में? एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, ठीक है। तो ये 180 डिग्री का शिफ्ट देगा ना, तो अब आपको जो बीटा लेना होगा वो भी 180 डिग्री का ही शिफ्ट देना चाहिए। मानते हैं सभी लोग कि जो हमारा फीडबैक नेटवर्क होगा that should also give a shift of 180 degree. तो यहां पे ये नीचे वाला जो नेटवर्क है ना बेटा, ये हम बनाते हैं, ये हम क्या बना रहे हैं, ये हम बना रहे हैं फीडबैक नेटवर्क। और यहां पे जो फीडबैक नेटवर्क बनता है ना वो टैंक सर्किट से बनता है, यानी कि जिसके अंदर एल और सी होते हैं। तो इसको हम बोलते हैं स्प्लिट टैंक। स्प्लिट टैंक क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बीच में हमने कर दी है ग्राउंडिंग। क्या कर दी है बीच में? ग्राउंडिंग, ठीक है। तो ये वीएफ, ये वी नॉट, ये आपका आउटपुट वोल्टेज है एम्पलीफायर का। This will act as a input to the feedback network, और ये आउटपुट क्या देगा? वीएफ।
तो यहां तीन इंपिडेंस यूज करते हैं, Z1, Z2 और Z3। क्या यूज करते हैं? तीन इंपिडेंस यूज करते हैं, Z1, Z2 और Z3। ये स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर होता है बेटा एक LC ऑसिलेटर का। यहां पे जो फीडबैक नेटवर्क है वो L और C की मदद से बनेगा। सर इन्वर्टिंग पार्ट में C नहीं है, इसमें A आएगा ना, है? क्या कहना चाह रहे हो भाई? सुशोभन भाई क्या पूछ रहे हो, नहीं समझ आया तुम्हारा सवाल एकदम। तो देखो LC oscillator uses tank circuit for giving the required positive feedback for sustaining the oscillation. ठीक है, तो ये पॉजिटिव फीडबैक देता है और किसकी मदद से देता है? टैंक सर्किट की मदद से। और यहां पे जो है ना हाई फ्रीक्वेंसी वेव बनती है। अभी मैंने बताया था ना एलसी ऑसिलेटर हाई फ्रीक्वेंसी पे ही काम करता है, इसीलिए इसको बोलते हैं रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। आप 500 मेगाहर्ट्ज से ज्यादा की भी वेव बना सकते हो। अब इसमें हमें स्टडी क्या करना है, देखो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर तो कोई बड़ी चीज नहीं है, हमें स्टडी करना है फेस स्प्लिटर, जो नीचे वाला नेटवर्क है ना, जिसको आपने बोला है स्प्लिट टैंक, इसको बोलते हैं फेज स्प्लिटर। तो फेज स्प्लिटर हमको स्टडी करना है। अब देखिए कैसे। अभी ना सिर्फ आप अगर नीचे नीचे वाला नेटवर्क लोगे, जैसे मान लो आपने दो रेजिस्टेंस लगा लिया, अभी नेटवर्क समझने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूं, ठीक है, ये मान लो आर है और ये, या ये are to है, एक सेकेंड, ये Z1 था ना, मान लो कि ये R1 है और ये R2 है, ये वोल्टेज V नॉट है और ये VF है। अब बंधु एक चीज ध्यान देना, यहां पे जीरो है ना, तो यहां पे करंट कितना आएगा, तो ये आएगा V naught by R two, और इधर से I डैश कितना आएगा, V F minus zero by R one. पता है ये दोनों करंट का सम जीरो आना चाहिए, क्यों? क्योंकि ग्राउंड में कोई करंट जाएगा नहीं। सर ग्राउंड में क्यों नहीं जा रहा करंट? बेटा ग्राउंड में भी करंट तब जाता है ना जब ग्राउंड के साथ एक क्लोज पाथ बने। अगर ग्राउंड के साथ भी क्लोज पाथ नहीं बनेगा ना, ऐसा नहीं है कि कहीं भी अगर आप ग्राउंड में कनेक्ट कर दोगे तो सारा करंट ग्राउंड में जाने लगेगा। ग्राउंड में तब जाएगा जब सोर्स पे भी कहीं ग्राउंडिंग होगी। जैसे मान लो सोर्स का एक टर्मिनल ग्राउंडेड है, बीच में कहीं फॉल्ट आ गया, वहां पे भी ग्राउंडिंग आ गई, तो ऐसे ग्राउंड से क्लोज पाथ मिल जाता है। जब तक ग्राउंड के साथ आपको क्लोज पाथ नहीं मिलेगा तब तक आपका करंट जीरो रहेगा। नहीं तो ऐसे सोच लो इस ग्राउंड में जीरो एम्पियर जा रहा है ना, तो ये वाला भी तो ग्राउंड है, तो यहाँ पे भी जीरो आएगा। ये ग्राउंड ग्राउंड आपस में कनेक्टेड तो मान सकते हो, ग्राउंड से ग्राउंड। तो बेसिकली अगर इस ग्राउंड टर्मिनल में जीरो है तो इस ग्राउंड के अंदर भी जीरो ही होना चाहिए। तो अब अगर इन दोनों का सम जीरो करोगे तो आप V F by V naught निकाल सकते हो ना, कितना आएगा? तो V F by V naught will be minus R one by R two. ठीक है, तो ये आपका बीटा बन गया, ये आपका बीटा बन गया minus R one by R two. तो बेटा इन जनरल अगर हम ऐसा बोल दें, ये लॉजिक क्लियर हुआ बताओ? इन जनरल हम अगर ऐसा बोल दें कि ये जो फेज स्प्लिटर है ये दो इंपिडेंसेस से बना है, ये है Z1, ये है Z2। ये लॉजिक क्लियर हुआ, ग्राउंड में करंट क्यों नहीं गया? तो क्या होगा, बीटा यानी VF by V naught is minus Z1 by Z2। अब ये जो स्प्लिट आपका फेज स्प्लिटर नेटवर्क है ना, ऐसा जरूरी नहीं कि आप सिर्फ रेजिस्टेंस से बनाओ, ऐसे दो इंडक्टर ले लो या दो कैपेसिटर ले लो, आप बना तो तब भी सकते हो भाई। अगर आप यहां दो इंपिडेंस के तौर पे दो इंडक्टर ले लें तब भी तो काम हो जाएगा, तब भी तो काम हो जाएगा। यहां पे बीटा आ जाएगा minus L one by L two, और ये देख रहे हो बीटा नेगेटिव आ रहा है, जो कि आना भी चाहिए, क्योंकि अगर इन्वर्टिंग एम्पलीफायर 180 डिग्री का शिफ्ट दे रहा है तो फीडबैक नेटवर्क को भी 180 देना पड़ेगा, ताकि total shift should be 360 degree. Total shift should be 360 degree. हाँ, यहां पे उल्टा हो जाएगा क्योंकि कैपेसिटर है ना, कैपेसिटर में वन बाय ओमेगा सी होता है, ठीक है, कैपेसिटर में वन बाय ओमेगा सी होता है। हाँ, ये वाला वी नॉट वी एफ, यहां पे ये उल्टा लिख दिया है मैंने, ठीक है। तो ये जो दो इंडक्टर वाला नेटवर्क है ना बेटा, इसका यूज किया जाता है हार्टले ऑसिलेटर में। कहां पे किया जाता है? Hartley oscillator.
और इसका यूज किया जाता है कोलपिट ऑसिलेटर में। तो इस तरह के ना दो ऑसिलेटर बनते हैं एल और सी से, एक में दो इंडक्टर यूज करते हो और एक में दो कैपेसिटर। तो यहां से तो बीटा आ गया, अगर बीटा आ गया तो मैं ए डिसाइड कर सकता हूं, करेक्ट। बीटा आ जाने से मैं ए डिसाइड कर सकता हूं, ए बीटा को वन करके। लेकिन अभी भी एक बात तो ये रह गई ना कि फ्रीक्वेंसी कैसे आएगी। तो देखो आप ये सोच रहे होगे सर Z3 का तो क्या ही यूज किया आपने, देखो आपका पूरा नेटवर्क ऐसे था ना, तो देखो हम यहां पे ना लोडिंग इफेक्ट इग्नोर करके चलते हैं, माने कि कोई भी करंट आपका फीडबैक नेटवर्क से ओपैम्प में नहीं जा रहा है, ठीक है। आप क्या मान के चलते हो जब आपका एलसी ऑसिलेटर चल रहा है भाई, एलसी ऑसिलेटर रेजोनेंस में है ना, तो ना तो ये कोई करंट लेगा ना ही ये कोई करंट देगा। LC oscillator at resonance does not take any current, सही बात है ना। तो यानी इसका जो भी करंट होगा मेरे भाई वो ऐसे ही घूमता रहेगा, करेक्ट। तो आप अगर केवीएल लगाएंगे, केवीएल ना रेजोनेंस पे बात हो रही है यहां पे, Z1 plus Z2 plus Z3 is zero। तो यहां पे तीनों इंपिडेंस का सम जीरो जब हमने कर दिया तो यहां से हमको क्या मिलती है, ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी। चमका ये बात कि रेजोनेंस पे एक एलसी ऑसिलेटर ना तो कोई करंट लेगा ना ही कोई करंट देगा, उसकी एनर्जी उसी के अंदर ऑसिलेट करती रहेगी। सिर्फ रेजोनेंस पे, अगर और कोई फ्रीक्वेंसी हुई तो ऐसा नहीं होगा, सिर्फ कब होगा, रेजोनेंस पे। अब देखो हार्टले ऑसिलेटर में हमने क्या किया, Z1 Z2 के नाम पे क्या लगाया, इंडक्टर, और Z3 के नाम पे क्या लगाया, कैपेसिटर। समझ रहे हो? Z1 Z2 मैंने बताया ना आपका, जब दो इंडक्टर यूज होते हैं that is a Hartley oscillator. तो आपका Z1 क्या हो गया, SL1, Z2 क्या हो गया, SL2, और Z3 क्या हो गया, one by S C, correct. तो यहां पे अगर ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी हमको चाहिए बहुत हलवा सा ऑसिलेटर है ये। तो देखिए J omega L one J omega L two plus one by J omega C equal to zero, यानी omega L one plus L two is one by omega C. तो ओमेगा क्या आ गया, one by root over L one plus L two C. दोनों इंडक्टर सीरीज में कनेक्टेड हैं, इसीलिए L one plus L two. Series में क्यों थे? क्योंकि आपने बोला था ना दोनों का करंट सेम है। ये आ गया। और यहां से अगर फ्रीक्वेंसी लिखते हो, इसीलिए देखो हमने जनरल केस पढ़ लिया ना पहले, जनरल केस पढ़ लेने से क्या है, ये सब इजी हो गया। अगर मान लो ये दोनों इंडक्टर म्यूचुअली कपल्ड होते, मान लो if additive coupling is present between two inductor, हो सकता है ना इनके बीच में जो है एक म्यूचुअल इंडक्टेंस भी हो, तो क्या होगा, L equivalent L one plus L two plus two M, और फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी भाई यहां पे, one by two pi root L equivalent into C, ये हो जाएगी ना one by two pi root L equivalent into C. मुझे बताओ ये क्लियर हुआ? और यहां पे बेटा बीटा क्या होगा आपका, minus L two, sorry L one by L two, और गेन ए क्या है, minus R F by R one. तो जब आप ए बीटा को वन करते हो तो R F L one by R one L two equal to equal to one. समझे? ए बीटा को वन भी लिख सकते हो because it must satisfy the Barkhausen criteria, है ना। तो आप ये भी कह सकते हो R F by R one equal to L two by L one. अब यही चीज इन्वर्टिंग एम्पलीफायर को आप किससे रिप्लेस कर सकते हो? बीजेटी के कॉमन एमीटर एम्पलीफायर से। Inverting op amp replaced by BJT common emitter amplifier.
ठीक है। लेकिन पता है हार्टले ऑसिलेटर में एक प्रॉब्लम ये होती है कि यहां पे ना हार्मोनिक कंटेंट बहुत ज्यादा होता है। उसका सिंपल सा रीजन है ड्यू टू इंडक्टर्स। इंडक्टर्स होते हैं थोड़े से हाई पावर डिवाइसेस, इंडक्टर्स पैदा करते हैं इंटरफेरेंस, इंडक्टर्स पैदा करते हैं हार्मोनिक्स। इसीलिए हार्टले ऑसिलेटर जो है ना बहुत ज्यादा वाइड फ्रीक्वेंसी रेंज पे काम नहीं कर पाता है because the harmonic content is very very high. तो एकदम प्योर साइन वेव तो नहीं दे पाएगा। अगर आप चाहोगे ना एकदम प्योर साइन वेव मिले, वो नहीं होगा। इसीलिए दूसरे पे आते हैं कोलपिट ऑसिलेटर पे। कोलपिट ऑसिलेटर में Z3 बना इंडक्टर, Z1 Z2 रहे आपके कैपेसिटर्स। तो Z1 हुआ one by S C one, Z two हुआ one by S C two और Z3 हुआ एस एल थ्री। तो मेरे भाई जब आप फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन निकालने जाओगे तो आपके पास तरीका क्या होता है कि Z1 plus Z2 plus Z3 is zero, one by J omega C one plus one by J omega C two. अब ये जो नीचे वाले J हैं ये तो बेसिकली माइनस J बन जाएंगे ना ऊपर जाके। आप J omega L ही कर लो इसको L3 की जगह ना, क्योंकि L3 करने की क्या जरूरत है। तो यहां पे क्या होगा, omega L is one by omega C one plus C two. मैंने एलसीएम ले लिया सी वन सी टू, तो ओमेगा इक्वल टू वन बाय, क्योंकि कैपेसिटर जब सीरीज में कंबाइन होते हैं तो ऐसे ही होते हैं ना, सीरीज कॉम्बिनेशन तो यही होता है, करेक्ट है बात। तो one by under root L C equivalent या फिर frequency is one by two pi, ये फ्रीक्वेंसी आ गई आपके पास। यहां तक बात क्लियर हो गई? बताओ, यहां तक बात क्लियर हो गई सभी लोगों को? अब यहां पे बीटा कितना आएगा भाई, minus C two by C one और ए है minus R F by R one. तो जब आप ए बीटा को वन करेंगे तो R F by R one will come out to be equal to C one by C two. उल्टा रेशियो चलेगा ना इंडक्टर से, क्योंकि कैपेसिटर वन बाय ओमेगा सी होता है। ये बात क्लियर हो गई? बताओ। तो कोलपिट ऑसिलेटर में फायदा क्या होता है? देखो यहां पे भी आप बनाने को बीजेटी से बना सकते हो। अगर आपको ये कनेक्शन समझ नहीं आ रहा, पता है क्या किया है, जैसे यहां दो अलग-अलग ग्राउंड थे ना, इस नेटवर्क को फ्लिप करके दोनों ग्राउंड को जोड़ दिया है, ठीक है। तो बस इतना किया, ये दोनों ग्राउंड एक कर दिए। तो यहां पे बेटा एडवांटेज है हाई फ्रीक्वेंसी में, हाई फ्रीक्वेंसी पे कैपेसिटर का रिएक्टेंस बहुत छोटा होता है, तो ये हाई फ्रीक्वेंसीज को अलाउ कर देता है। और वहीं अगर इंडक्टर की बात करें तो हाई फ्रीक्वेंसी पे इंडक्टर का रिएक्टेंस बहुत ज्यादा होता है, जिस कारण से देखो अगर इंडक्टर वाला यूज करोगे ना तो वो हाई फ्रीक्वेंसी पे फीडबैक का रास्ता तोड़ देगा। हाई फ्रीक्वेंसी पे इंडक्टेंस हाई होने से फीडबैक का रास्ता टूट सकता है, लेकिन लो फ्री-, हाई फ्रीक्वेंसी पे ये कैपेसिटर का रिएक्टेंस कम होता है, तो it will provide a low reactance path. तो कोलपिट ऑसिलेटर हाई फ्रीक्वेंसी पे ज्यादा फायदेमंद है, ठीक है, ज्यादा बेनिफिशियल है। तो यहां पे किसका यूज कब करोगे? When it is, uh, when we require a wide range of frequency. अब तीसरा होता है बेटा क्लैप ऑसिलेटर। क्लैप ऑसिलेटर में देखो हमने एक और कैपेसिटर ऐड कर दिया है C three. This is what? This is a modified Colpitts oscillator. Modified Colpitts oscillator, ठीक है। यहां पे C3 जो है ना डोमिनेट कर जाता है C1 C2 को। C3 की वैल्यू सबसे छोटी लेते हैं और सीरीज में सबसे छोटी वैल्यू डोमिनेट करती है फॉर कैपेसिटर। जैसे रेजिस्टेंस के पैरेलल में सबसे छोटी वैल्यू डोमिनेट करती है, ऐसे ही कैपेसिटर के सीरीज में सबसे छोटी वैल्यू डोमिनेट करती है। तो यहां पे फ्रीक्वेंसी आती है one by two pi root L C three, ठीक है। तो ये स्टेबिलिटी आपकी इंप्रूव कर देता है, ये स्टेबिलिटी आपकी इंप्रूव कर देता है। सी थ्री की वैल्यू सबसे छोटी लेते हैं। अब जरा ये क्वेश्चन देखना भाई, ये क्वेश्चन देखो, value of R in the oscillator circuit so that it oscillates at angular frequency omega, the value of omega and the required value of R will be. करना जरा फटाफट से। बिल्कुल सुभादीप, आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हो बेटा इस चैनल के लेक्चर्स। चलो भाई, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन पूछ रहा है और आर की वैल्यू पूछ रहा है।
क्या आ रहा है? ए देखें, frequency of oscillation radian per second में मांगा है। जब एलसी ऑसिलेटर दिख रहा है तो सिंपल ये होगा 10 मिली हेनरी माने 10 की power minus two, point zero one microfarad माने 10 की पावर माइनस एट। अब यहां पे ये देखो, ये वोल्टेज वीएफ है जो कि नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल में जा रही है, तो it is acting as a non inverting amplifier. अब बेटा जब रेजोनेंस आएगा ना तो ये वाला नेटवर्क तो ओपन हो जाएगा, LC oscillator. Parallel LC circuit resonance पे ओपन की तरह काम करता है, तो बस ये दोनों बचेंगे आर और 1। तो यहां पे फीडबैक वोल्टेज आप लिख सकते हो V naught into one by one plus R, ये आप लिख सकते हो। तो beta is one by one plus R, और एम्पलीफायर नॉन इन्वर्टिंग है इसीलिए गेन होगा वन प्लस हंड्रेड बाय फाइव। मुझे कैसे पता? क्योंकि मेरा वीएफ नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल में गया है। अब जब आप ए बीटा को 1 करेंगे भाई तो one by one plus R is one by twenty one, तो आर इज ट्वेंटी किलो ओम। समझे? तो आंसर विल बी ए। ये लॉजिक क्लियर हुआ? फीडबैक नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल में गया है तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर की तरह काम करेगा, क्योंकि एम्पलीफायर के लिए जो इनपुट होता है ना वो वीएफ होता है। अगला देखो जरा, ये क्या है? For the Hartley oscillator the oscillations to start the condition to be satisfied is. Oscillation start होने के लिए कंडीशन क्या सेटिस्फाई करेंगे? इसको ऐसे सोचो, ये आपका वी नॉट है, ये आपका यहां पे वीएफ जा रहा है, तो एम्पलीफायर का गेन क्या होगा? एम्पलीफायर का गेन आप कह सकते हो जीएमआर होगा।
और बीटा क्या होगा? बीटा होगा V naught by J omega L one, तो L one by L two. तो स्टार्ट करने के लिए ना ए बीटा को स्टार्टिंग में आप वन से बड़ा रखते हो ताकि स्टार्टिंग में ऑसिलेशन ग्रो करें, और बाद में आप उसको वन पे ले आते हो ताकि उतने लेवल पे सस्टेन हो जाए। बात समझ में आ रही है लॉजिक कि स्टार्टिंग में बड़ा रखो और बाद में वन पे कर दो जब आपको रिक्वायर्ड लेवल मिल जाए। तो G M R is greater than L two by L one, एक second, V F upon J omega L two, L two by L one होगा ये। तो G M R greater than L one by L two यानी डी। ठीक है, ये क्लियर हो गया। अगला देखें जरा, input resistance of one ohm, output resistance of 2.5 kilo ohm, find the value of R X for sustained oscillation. ये वैसे ही हो जाएगा ना पिछले वाले जैसे, ये पिछले वाले जैसे ही हो जाएगा। ठीक है, क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है। देखो ये नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हो गया, तो इसका गेन क्या हो गया, वन प्लस नाइन बाय वन यानी टेन। तो बीटा क्या होना चाहिए, वन बाय टेन। जब एलसी ऑसिलेटर ओपन हो जाएगा तो बीटा की जो वैल्यू है ना वो one by one plus R X आएगी, जो कि वन बाय टेन होगी, तो आर एक्स आ जाएगा नाइन किलो ओम, है ना। सेवेंथ क्वेश्चन जैसा ही हो गया। चलो एक लास्ट क्वेश्चन भाई आपसे पूछ रहा है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन बता दो फटाफट। Frequency of oscillation, come on everyone, last question, what is omega naught? Come on everyone, what is omega naught? One by root L C. ठीक है, बाकी क्वेश्चन देखो आप लोगों के लिए होमवर्क के तौर पे इनको बना के लाना। कल मैं आपको श्मिट ट्रिगर, मल्टी वाइब्रेटर ये सारी चीजें कराऊंगा। कल साढ़े ग्यारह बजे आपकी क्लास रहेगी। संडे का ऑफ नहीं दे रहा हूं ताकि सिलेबस निपट जाए आपका। ठीक है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर कमिटमेंट था, सिक्स्थ ऑफ नवंबर को मैं आपका सिलेबस वाइंड अप कर दे रहा हूं। और देखो इस लिंक पे जाके आप लोग पीवाईक्यू बना सकते हो। कल के बाद तो आपसे सारे पीवाईक्यू बन जाएंगे क्योंकि ओपैम्प का पॉजिटिव फीडबैक वाला पार्ट भी कल खत्म हो जाएगा। ठीक है, और अगर Unacademy आते हो बेटा तो प्लस और आइकॉनिक दोनों सब्सक्रिप्शन है आपके लिए, दोनों में टॉप टीचर्स हैं, ऐप पे पूरा स्टडी मटेरियल है, टेस्ट सीरीज है। आइकॉनिक में कस्टम डाउट सॉल्विंग है, नए क्वेश्चन में डाउट आएगा उसका वीडियो सोल्यूशन मिलेगा, घर पे प्रिंटेड नोट्स डिलीवर कराए जाएंगे, one to one mentorship, strategy और स्टडी प्लान मिलेगा, और ओपन हाउस सेशन में you can interact via audio, ठीक है। और आप देखिए बेटा, कोई भी प्लान आप Unacademy पे चूज करते हैं, ड्यूरेशन डिसाइड कीजिए और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप कोड लगा दीजिए ANKITESE, जिससे आप मेरी गाइडेंस में तैयारी कर सकते हैं। अदर देन दिस देखो, जो भी बच्चे 24 वाले हैं बेटा, वो लोग 15 मंथ सब्सक्रिप्शन के लिए जा सकते हैं। इससे क्या है, 24 का एग्जाम कवर हो जाएगा और हमने 24 के बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। फिर अगर आप रिजल्ट्स देखोगे बेटा, तो रिजल्ट भी हम लोगों के लास्ट ईयर टॉप 10 में 6 रैंकर्स थे। अगर आप भी चाहते हो आप लोगों का भी फोटो ऐसे पब्लिश हो, आप लोग को भी इस तरह की अपॉर्चुनिटीज मिले, तो आप लोग घबराइए नहीं, अपने करियर में इन्वेस्ट कीजिए, फटाफट से Unacademy ज्वाइन कीजिए and study under my personal guidance. और अगर फाइनेंशियल इशू है तो ईएमआई पे ले सकते हो बेटा, जहां पे आप अपनी fees month on month pay कर सकते हो, इस पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा, ठीक है। और यहां पे 2 घंटे में मात्र अप्रूवल है, कम से कम पेपर वर्क है, आधार कार्ड पैन कार्ड देना है बस, और वो भी फैमिली में किसी ऐसे मेंबर का दीजिए जिनको सैलरी आती हो। 24 वाले बैच में बेटा ढांडे सर एनालॉग ले रहे हैं, गुरुपाल सर आपका मैथमेटिक्स ले रहे हैं, और इलेक्ट्रिकल ईसी दोनों के लिए सेम सब्जेक्ट चल रहा है। 23 वाले बच्चों के लिए हमने रैंक इंप्रूवमेंट बैच यानी कि क्रैश कोर्स लॉन्च किया है, जिसमें इलेक्ट्रिकल का मैथ्स चल रहा है, नेटवर्क चल रहा है। इसमें मैं 9 तारीख से मशीन का रिवीजन स्टार्ट करा रहा हूं। ईसी वाले बच्चों के लिए ऑलरेडी 3 सब्जेक्ट चल रहे हैं, मैथ्स, नेटवर्क और ईडीसी। और जो 23 वाले बच्चे हैं ना, वो 3 मंथ्स या 4 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। कोड आप लोग जानते हो बेटा ANKITESE, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलता है and you come under my personal guidance. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पे जुड़े रहेंगे ताकि सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। और इस सेशन का पीडीएफ आपको मिलेगा बेटा कम्युनिटी पे, तो Unacademy ऐप के होम पेज पे जाना, कम्युनिटी पे डिस्कवर में, वहां पे आपको मे-, मेरे सारे पीडीएफ मिल जाएंगे जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, ब्रह्मास्त्र यूट्यूब के बारे में बहुत ही जल्द मैं बात करूंगा, जैसे ही मैं एनालॉग से फ्री हो जाता हूं। I will discuss about that, I will plan your classes, आप लोगों का रिवीजन कराया जाएगा। लेकिन रोज ही एक चीज मत लेके बैठो बेटा, अगर मैं यूट्यूब पे क्लास नहीं ले रहा होता तब की बात थी। अब अगर तुम लोग ये चाहते हो कि एनालॉग बीच में डिच करके ब्रह्मास्त्र कर लिया जाए, वो भी कर सकते हैं, लेकिन तुम ही लोग के लिए तो एनालॉग लगा रहे हैं ना, तो एनालॉग पूरा करने दो, फिर मैं ब्रह्मास्त्र पे मूव कर जाऊंगा, ठीक है। चलो फिर कल मिलते हैं 11:30 बजे, मिस मत करना, लाइव आना 11:30 बजे। कल श्मिट ट्रिगर और मल्टी वाइब्रेटर कवर करेंगे, ठीक है। Thank you everyone.